Hello students, welcome back to Hindi Mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो हम कंटेंट लेकर आए हैं AECC E 101 कोड से संबंधित है और यह पेपर इंग्लिश का है। AECC FIRST SEM के स्टूडेंट्स के लिए पेपर का नाम है BUSINESS COMMUNICATIONS। और ये जो एग्ज़ाम अभी हुए थे दिसंबर में फर्स्ट सेम के, उनका प्रवेश पेपर है ये। और ये बेनिफिशियल वीडियो है जितने भी बीए के स्टूडेंट्स हैं फर्स्ट सेम के और उत्तराखंड यानी कि यूओयू से एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो उनके लिए अगर आपके पास ये वाला पेपर है और आपने फिल किया है तो कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा ये जो प्रवेश पेपर है। और इस पेपर में असाइनमेंट नहीं होता है, तो ये पेपर आपका हंड्रेड नंबर का आता है, दो घंटे का आपका ये पेपर होता है। तो चलिए बता देते हैं प्रवेश पेपर में किस प्रकार के आपके क्वेश्चंस पूछे गए थे, जिससे आप अच्छे से अपनी तैयारी कर सकें। और इस अच्छे के लिए कहीं ना कहीं हिंदी मिरर आपकी बहुत हेल्प करता है, तो हिंदी मिरर के लिए एक लाइक तो बनता है, कर दीजिए और शेयर कर दीजिए सभी स्टूडेंट्स के लिए। कहीं ना कहीं जैसे आपके लिए ये बेनिफिशियल वीडियो है, तो किसी स्टूडेंट्स के पास ये वाला नंबर होगा, ये वाला कोड का पेपर होगा, तो आपके एक शेयर करने से ये प्रीवियस पेपर उस स्टूडेंट्स तक भी पहुंच सकता है। तो शेयर कीजिए, सभी अपने जैसे स्टूडेंट्स की केयर कीजिए। और साथ में हिंदी मिरर का हिस्सा अभी तक नहीं बने हैं तो बन जाइए, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक तभी पहुँचेंगे जब आप बेल आइकन भी हिट करेंगे साथ में। अब यहाँ पर सभी को मालूम है जो पेपर अभी तक आप दे चुके हैं सेक्शन दो में डिवाइड होते हैं आपके पेपर, लेकिन जो आपके सेवेंटी नंबर वाले पेपर होते हैं वहाँ पर जो लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं दो करने होते हैं, जिसमें वो नाइनटीन नंबर का आता है, लेकिन AECC में जो क्वेश्चन आएगा वह ट्वेंटी सिक्स नंबर का आएगा। अब आप खुद देखिए कि आप ट्वेंटी सिक्स में कितने पेज फिल करेंगे, क्योंकि ट्वेंटी सिक्स मार्क्स कोई कम मार्क्स नहीं होते हैं, बहुत ज़्यादा मार्क्स होते हैं। दो क्वेश्चन अटैम्प्ट करना है इतने नंबर के, वो भी बहुत बड़ी बात होती है। और मेरा मानना है कि लॉन्ग क्वेश्चन में आप सिर्फ एक ही घंटा दीजिए और एक घंटा आप शॉर्ट में दीजिए, क्योंकि शॉर्ट भी आपको चार करने हैं जो कि बारह नंबर के हैं। तो अब आप देख लीजिए किस तरह से टाइम मैनेज करेंगे। बस इतना ज़रूर कहूँगी आपको कि भले ही चाहे क्वेश्चन छोटा करके आए, चाहे वह ट्वेंटी सिक्स का हो चाहे वह ट्वेल्व नंबर का हो, आप करके ज़रूर आइए, चाहे चार पेज का करिए, चाहे दो पेज का करिए, चाहे छः पेज का करिए, जितनी आपकी स्पीड है उसके अकॉर्डिंग आप टाइम मैनेजमेंट करके चलिएगा। लेकिन क्वेश्चन एक भी मत छोड़िएगा। अगर आपने लॉन्ग में एक ही किया तो सीधे सीधे आपके हंड्रेड में से ट्वेंटी सिक्स मार्क्स माइनस हो जाएँगे। चलिए थोड़ा आपको देखना पड़ेगा। प्रश्न यहाँ पर पहला बना था, discuss the various barriers to communication in detail. बहुत अच्छा प्रश्न है, रिपीटेड प्रश्न है। बैरियर्स इस बार भी आपके कम्युनिकेशन के पूछे जा सकते हैं।
अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था elucidate the process of communication in detail. फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड क्वेश्चन पूछा गया था discuss in detail the principles of written communication. Fourth question था what is non verbal communication, discuss its type. अब इस बार नॉन वर्बल पूछ लिया गया, हो सकता है इस बार आपसे वर्बल कम्युनिकेशन पूछ लें, तो क्वेश्चंस इस बार ये बन सकता है वर्बल वाला, और ये नॉन वर्बल आपका शॉर्ट में जा सकता है। ऐसे ही यहाँ बैरियर्स ये पूछे गए हैं, बैरियर यहाँ पर बैरियर्स में इस शॉर्ट में जा सकते हैं, कोई पर्टिकुलर एक आपसे पूछा जा सकता है, तो क्वेश्चन यहीं से पूछे जाएँगे, लेकिन इनके ही रूप बदल जाएँगे सभी प्रश्नों के। चलिए अब फिफ्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। Discuss in detail Maslow's hierarchy of need. तो यहाँ पर डिटेल आपको करनी है, डिस्कस करनी है मार्स मास्लोस के और हायरार्की ऑफ नीड की। नेक्स्ट क्वेश्चन सेक्शन बी से, अब यहाँ पर पाँच क्वेश्चन हैं, इन पाँच में से कोई से आपको दो करने हैं। और यहाँ मैंने आपको एक क्वेश्चन बता ही दिया है कि वर्बल कम्युनिकेशन आपका लॉन्ग में बन सकता है, तो एक क्वेश्चन तो ये तैयार कर लीजिए, बाकी आपके जो बैरियर हैं उनको तैयार कर लीजिए, और यहाँ पर प्रिंसिपल ऑफ रिटन कम्युनिकेशन ये कर लीजिए। डेफिनेटली यहाँ से प्रश्न आपका बनेगा ही बनेगा। शॉर्ट की बात करते हैं, अब देखते हैं शॉर्ट क्वेश्चन कौन-कौन से पूछे गए थे। यहाँ पर आपके पास आठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इन आठ में से कोई से भी आपको चार करने होते हैं, जो कि ट्वेल्व नंबर का एक होता है। क्वेश्चन बिल्कुल मत छोड़ना, चाहे दो ही पेज का करके आए, मैं बार बार कह रही हूँ, अगर आप छोड़ोगे तो सीधा सीधा आपके ट्वेल्व नंबर माइनस हो जाएँगे। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था distinguish between oral and written communication. बहुत अच्छा प्रश्न है, इस बार भी आपसे पूछा जा सकता है। Write and note the importance of team work in any organisation. अच्छा प्रश्न है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था what is the meant by the term information overload. तो तीन क्वेश्चन यहाँ पर इनमें से इम्पोर्टेंट मैं आपको साथ के साथ बताती चलती हूँ। इसमें आपका ये what what is the meant by the term information overload, ये प्रश्न भी इम्पोर्टेंट है। और ये टीम वर्क वाला आपका हो सकता है इस बार लॉन्ग में बन जाए। और ये जो आपका इन्होंने बिटवीन पूछा है, हो सकता है इसके अलावा और कोई से पूछ ले, लेकिन अंतर जरूर आएगा। अब चलते हैं आगे। Write and note on the importance of active listening and reading in communication. बहुत अच्छा प्रश्न है ये, इम्पोर्टेंस एक्टिव लिसनिंग का और रीडिंग का कम्युनिकेशन में। अगर आपको भी कोई कम्युनिकेशन में परफेक्ट होना है तो आप अच्छे श्रोता, आप अच्छे लेखन लेखक तभी बन सकते हैं जब आप एक अच्छे श्रोता हो सकते हैं। एक अच्छा वक्ता तभी बन सकते हैं जब एक अच्छा श्रोता होंगे। तो आपको active listening and reading communication आना चाहिए। बहुत अच्छा इम्पोर्टेंट रोल होता है इन दोनों का। Write and note on social Penetration in communication. तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो सोशल पेनिट्रेशन होता है उसके ऊपर एक राइट नोट लिखना है कम्युनिकेशन के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, write a short note on intrapersonal business communication. तो ये प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इंट्रापर्सनल, पर्सनल, ये दोनों ही टॉपिक इम्पोर्टेंट होते हैं कम्युनिकेशन में। पर्सना, पर्सनल और इंट्रापर्सनल, एक इंट्रो पर्सनल भी होता है। तीनों को आप अच्छे से पढ़कर जाइएगा। इस बार इन्होंने इंट्रा पर्सनल पूछ लिया, हो सकता है इस बार पर्सनल पूछ लें या फिर इंट्रो पर्सनल पूछ लें। तो तीनों को अच्छे से पढ़कर जाइएगा। और इस बार शॉर्ट नोट पूछा है, हो सकता है इस बार यहाँ से लॉन्ग में प्रश्न आपका बन जाए। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ, फटाफट लाइक कर दीजिए, सारे क्वेश्चन आप तक पहुँच चुके हैं। What do you understand by the term elicit negative news? तो इसका जो नेगेटिव न्यूज़ होती हैं इससे आप क्या समझते हैं, यहाँ पर आपको बताना है। फिर इसके बाद या फिर उसका क्या मीनिंग है। लास्ट क्वेश्चन था define the term press conference. बहुत अच्छा प्रश्न है ये भी। What is the importance is dissemination of information. तो ये प्रश्न थे आठ, आठ में से कोई से भी चार आपको करने थे। और यहाँ से जो प्रश्न पूछे गए हैं डेफिनेटली यहाँ से प्रश्न आपके बनेंगे ही बनेंगे। बहुत अच्छे से तैयारी कर लीजिए इन वाले क्वेश्चंस की भी आप, क्योंकि क्वेश्चंस सारे सिलेबस में से पूछे जाते हैं और क्वेश्चन अदल बदल के शॉर्ट लॉन्ग बनते हैं। लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए।